नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज देखेंगे synchromesh gearbox, how does work synchromesh gearbox, introduction, parts, working, advantages, disadvantages and applications. समस्त जानकारी Synchromesh gearbox से संबंधित एक ही वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो जो भी छात्र ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं वह सभी ध्यान दें एंड वीडियो में अंत तक बने रहें। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे पास जब constant mesh gearbox means constant mesh gearbox and sliding mesh gearbox पहले से ही उपलब्ध थे, तो Synchromesh gearbox की आवश्यकता क्यों आई? पहला क्वेश्चन ए, इसका आंसर भी मैं आपको बताऊंगा कि sliding mesh and constant mesh gearbox के होते हुए भी हमको Synchromesh gearbox की नीड क्यों हुई, क्यों आवश्यकता पड़ी। साथ ही इसकी क्या-क्या चेंजेस हुए, कांस्टेंट मेश गियरबॉक्स और Synchromesh gearbox में क्या-क्या चेंजेस किए गए। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको समय से मिल सके। चैनल सब्सक्राइब करने में कोई चार्ज नहीं लगता है, ना ही इससे आपको कोई प्रॉब्लम होती है, बट मेरा जो हौसला है, मुझे जो मोटिवेशन मिलता है वो मेरा जरूर इम्प्रूव होता है कि बच्चों के लिए मेरे जो वीडियो हैं वो पसंद आते हैं और छात्र वीडियो को वॉच करते हैं, जिससे एग्जाम की प्रिपरेशन हो पाती है। इसके अलावा और कोई मोटिव नहीं है। तो वीडियो को जरूर लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। अब सबसे पहले देखें तो Synchromesh gearbox, सबसे पहले sliding mesh and constant mesh gearbox हमने देखा। कांस्टेंट मेश गियरबॉक्स में जो हमारे ले शाफ्ट और मेन शाफ्ट के गियर थे वो हमेशा कॉन्स्टेंटली ऑल टाइम क्या होते थे, एंगेज रहते थे। ले शाफ्ट और मेन शाफ्ट के गियर ऑल टाइम कॉन्स्टेंटली क्या होते थे, एंगेज होते थे। तो कांस्टेंट मेश गियरबॉक्स का मॉडिफाइड वर्जन या अपग्रेड वर्जन है जो है हमारा Synchromesh gearbox. अब इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? प्रॉब्लम ये थी कि जो कांस्टेंट मेश गियरबॉक्स था उसमें हमको डबल डी क्लचिंग की आवश्यकता होती थी।
Second, constant mesh gear box में नॉइस भी आती थी, नॉइस ही था उसमें। जब भी हम गियर्स को बदलते थे, गियर्स को चेंज करते हैं तो हमको नॉइस क्रिएट होती थी। तो Synchromesh gearbox में इन दोनों चीजों को अवॉइड किया गया है। मींस ये दोनों चीजें ही आपकी कम हो गई हैं। एक तो नॉइसलेस रहेगा इसका ट्रांसमिशन, और सेकंड आपकी जो डबल डी क्लचिंग की आवश्यकता है वो भी खत्म कर दी गई। इसलिए हमारा जो Synchromesh gearbox है वो इसी प्रिंसिपल पर काम करता है। तो ये सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि ये हमारा कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स का मॉडिफाइड वर्जन है और यह एक मैनुअल ट्रांसमिशन सिस्टम है। एंड इसमें जो ट्रांसमिशंस या चेंजेस, ट्रांसमिशन चेंजेस होते हैं, ये आकर between gears rotating at the same speed. Means यदि हमारा ये गियर इस स्पीड से 1000 आरपीएम से घूम रहा है तो हमारा जब ये एंगेज होगा तो ये भी 1000 आरपीएम से ही रोटेट करेगा, घूमेगा। तो means rotating at the same speed. In this type of gear box, इस प्रकार के गियर बॉक्स में the gears on the lay shaft, lay shaft are fixed to it and the gears on the main shaft can rotates freely. Means जब हमारे इसमें जो ले शाफ्ट है और मेन शाफ्ट के गियर हैं ये एक दूसरे से एंगेज होते हैं, तो जो ले शाफ्ट पे गियर्स माउंट होते हैं वो हमारे ले शाफ्ट के साथ क्या होते हैं, फिक्स होते हैं। तो जब इंजन का पावर ट्रांसमिट होके आता है तो वो भी हमारे घूमेंगे, ठीक है। लेकिन जो आउटपुट शाफ्ट होती है वो हमारी डिसएंगेज होती है। तो मेन शाफ्ट के जो गियर्स हैं वो कॉन्स्टेंटली मैश होने के कारण ले शाफ्ट के गियर्स के साथ रोटेट तो करेंगे, लेकिन आउटपुट शाफ्ट को नहीं घुमाएँगे, जिससे पावर ट्रांसमिट हमारा आगे व्हील पे नहीं होगा। ठीक। Now parts and working. अब यदि हम इसके Parts एंड Working को देखेंगे तो Parts एंड Working में डायग्राम में आपको क्लच शाफ्ट, सबसे पहले आपको ध्यान देना है इसके Parts एंड Working में कि हमारे कौन-कौन से कंपोनेंट हैं इसके अंदर। तो इसमें आपकी क्लच शाफ्ट होती है, जैसे कि सबसे पहले ये है क्लच शाफ्ट। क्लच शाफ्ट के ऊपर एक क्लच गियर माउंट है। इसके बाद यहाँ पे ये ब्लैक हमारी है लेस शाफ्ट, और ये वाली हमारी जो होती है ये होती है इंजन की मेन शाफ्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले जब हमारा इंजन स्टार्ट होता है तो इंजन स्टार्ट हो रहा है मतलब आपकी जो क्लच शाफ्ट है वो रोटेट करेगी, लेकिन हमारी गाड़ी आगे तब तक मूव नहीं करेगी जब तक हम इसको गियर्स को एंगेज नहीं करते हैं। ये आपको ध्यान देना है। तो जो हमारा पावर ट्रांसमिट होता है इंजन स्टार्ट होने पर, तो इंजन स्टार्ट है तो पावर हमारा क्लच शाफ्ट से क्लच गियर पे आएगा। तो जब क्लच गियर रोटेट करेगा तो क्लच गियर से एंगेज हमारा ले शाफ्ट का फर्स्ट गियर है, तो हमारी ये ले शाफ्ट घूमेगी। तो जितने भी गियर्स हमारे ले शाफ्ट पे माउंट हैं ये सभी रोटेट करेंगे और ये गियर हमारी मेन शाफ्ट के ऊपर जो गियर्स हैं one two three four five, ये पांच गियर्स लगे हुए हैं, मतलब आपकी कार में फाइव गियर्स हैं और आर मतलब रिवर्स गियर है। तो यहाँ पे आपकी जब ये कॉन्स्टेंटली मैश होते हैं, एंगेज रहते हैं, तो हमारी जो इंजन से पावर ट्रांसमिट होके आ रही है वो क्लच शाफ्ट क्लच गियर के थ्रू ले शाफ्ट पहुंचती है और ले शाफ्ट के बाद जो हमारे गियर ये सभी लगे हुए हैं ये गियर रोटेट करते हैं, लेकिन जो मेन शाफ्ट है, आउटपुट शाफ्ट है, वो रोटेट नहीं करती। सिर्फ हमारे ये कॉन्स्टेंटली मैश होने के कारण ये सभी गियर्स हमारे रिवॉल्व करेंगे, रोटेट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, लेकिन आउटपुट शाफ्ट नहीं घूमेगी, ये फ्रीली घूमेंगे। तो ये तो हमारी हो गई कौन सी कंडीशन, न्यूट्रल पोजीशंस, जब हमने अपनी गाड़ी को किसी भी गियर्स में एंगेज नहीं किया है तब हमारी ये कंडीशंस होगी। अब जैसे भी हम क्लच को प्रेस करते हैं तो क्लच को प्रेस करेंगे और गियर को चेंज करेंगे, तो जो हमारी क्लच शाफ्ट पे जो गियर लगा हुआ है उसका हमारी ले शाफ्ट के गियर से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, डिसएंगेज हो जाएगा। तो डिसएंगेज होने पर हम जो गियर चेंज लीवर है उसकी सहायता से सिंक्रोनाइजर, सिंक्रोनाइजर को किसी भी एक गियर से एंगेज करेंगे। यदि हमको गाड़ी फर्स्ट गियर में ड्राइव करना है तो फर्स्ट की ओर मीन्स आगे की ओर फॉरवर्ड, और सेकंड में करना है तो पीछे की ओर टर्न करेंगे, थर्ड में करना है फिर आगे की ओर, फोर्थ में करना है पीछे की ओर। तो मीन्स यहाँ पे जो हमारा कांस्टेंट में गियर बॉक्स में डॉग यूज होता था वो यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे किसका उपयोग किया जा, किया जा रहा है, सिंक्रोनाइजर, सिंक्रोनाइजर्स का उपयोग किया जा रहा है गियर्स को स्मूथली एंगेज एंड डिसएंगेज करने में।
तो जब आप किसी भी गियर्स की बात करें, यदि हमको गाड़ी फर्स्ट गियर में एंगेज करना है तो फर्स्ट गियर में जो गियर शिफ्ट फोर्क है ये हमारा सिंक्रोनाइजर से कनेक्ट होता है और इसमें हमारी शाफ्ट आगे जाके गियर चेंज लीवर से जुड़ी होती है। तो इसमें क्या होता है कि जो आपका फर्स्ट गियर है और जो आपका सिंक्रोनाइजर है, इनमें क्या होता है, कोनिकल शेप बना होता है, कोनिकल शेप होता है और इसके अंदर आपकी क्या होती है, इस पे हमारी टीथ भी बनी होती हैं, हम टूथ्स बोल सकते हैं, जो हमारी एंगेज होंगी। तो जैसे हम गियर चेंज लीवर से सिंक्रोनाइजर्स के लिए यदि फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगे तो इसका सरफेस जो हमारे फर्स्ट गियर के इस कोनिकल सरफेस से संपर्क में आता है, तो ये क्या होता है, ड्यू टू फ्रिक्शन ये कांटेक्ट में आएगा तो ये रिवॉल्व करना स्टार्ट करेगा। और रिवॉल्व करके स्टार्ट करने के बाद इसको हम पूरा एंगेज कर देंगे। तो जैसे ही हमारा सिंक्रोनाइजर हमारा फर्स्ट गियर से एंगेज होगा तो हमारा अब जो शाफ्ट है वो रोटेट करना स्टार्ट करेगी, मेन शाफ्ट, और हम गाड़ी पहले गियर में पहुंच जाएगी और मेन शाफ्ट से हमारा पावर ट्रांसमिट होके पीछे वाले पहिए, मीन्स रियर व्हील ड्राइव है तो पीछे वाले पहिए पर ट्रांसमिट होगा और हमारी गाड़ी आगे बढ़ना, जैसे हम क्लच को रिलीज करेंगे फर्दर पावर हमारा ट्रांसमिट होगा क्लच शाफ्ट के थ्रू ले शाफ्ट, ले शाफ्ट से आपकी फर्स्ट गियर और मेन शाफ्ट, क्योंकि ये एंगेज हो चुके हैं सिंक्रोनाइजर से, तो हमारा ये पावर गाड़ी आगे बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। और यदि हम बैकवर्ड इसको एंगेज करते हैं तो जो हमारा सिंक्रोनाइजर है, ये सिंक्रोनाइजर गियर शिफ्ट फोर्क पीछे की ओर सिंक्रोनाइजर टर्न होगा तो गियर सेकंड से इसकी टीथ एंगेज हो जाएंगी, इसका कॉनिकल जो सरफेस है, तो हमारी गाड़ी सेकंड गियर में चलेगी। सिमिलरली भी use third, fourth gear, fifth gear and जो हमारा रिवर्स गियर होता है, रिवर्स गियर और ले शाफ्ट के गियर के बीच में एक आइडियल गियर होता है जिसमें हम एक को क्लॉकवाइज डायरेक्शंस और एक शाफ्ट को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन रोटेट करेंगे तो हमारी गाड़ी फॉरवर्ड या बैकवर्ड मीन्स रिवर्स में हम इस गाड़ी को पीछे कर सकते हैं। तो बेसिकली जो Synchromesh gear box है वो इस प्रकार से काम करता है, जिसमें हम गियर चेंज लीवर से गियर शिफ्ट फॉर्क के थ्रू हम किसी भी first, second, third, fourth, fifth या रिवर्स गियर को एंगेज करके हम किसी भी गियर्स में अपनी व्हीकल्स को ड्राइव कर सकते हैं।
तो यहाँ पे सिंक्रोनाइजर का उपयोग किया जाता है। बाकी हमारे सिंक्रोनाइजर को हटा के यहाँ हम डाग लगा दें, हमारे कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स से बिल्कुल वही है, सिमिलर, बट चेंजेस किसमें है? एक तो वहां पर डबल डीक्लचिंग की आवश्यकता है, दूसरा वो नॉइसी है, लेकिन ये दोनों ही नहीं है। इसमें एक तो डबल डीक्लचिंग की नीड नहीं होती है, साथ ही दोस्तों इसमें नॉइस नहीं होती है जब हम गियर्स को चेंज करते हैं। तो क्लच शाफ्ट से पावर जैसे आप फर्स्ट गियर में एंगेज करोगे तो आपका जो क्लच शाफ्ट से पावर है, क्लच को आप रिलीज करोगे तो ये पावर हमारी क्लच गियर से ले शाफ्ट के पहले गियर पे आएगी और पहला गियर फिक्स है ले शाफ्ट पे, तो ले शाफ्ट के सारे गियर घूमेंगे। यहां से हमारे gear second, third, fourth, fifth और रिवर्स ये फ्रीली मूव करेंगे। लेकिन सिंक्रोनाइजर से जब हमने गियर शिफ्ट किया है, चेंज किया है, तो ये हमारा फर्स्ट गियर से इसका कॉनिकल सरफेस एंगेज होगा, तो फर्स्ट गियर शाफ्ट के साथ रोटेट करेगा मेन शाफ्ट से, मतलब हमारा आउटपुट शाफ्ट घूमेगा मेन शाफ्ट और ये पावर ट्रांसमिट होके आपके पहिए पे पहुंचेगा। इस प्रकार से हमारे Synchromesh gearbox की Working प्रक्रिया होती है। अब हम इसके Advantages एंड Disadvantages की बात करें तो Advantages में no need of double declutching as constant mesh gear box. जैसे हमें कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स में डबल डीक्लचिंग की नीड होती है, वो यहाँ पे नहीं होती है, इसको हटा दिया गया है। Smooth engagement of higher gears due to the synchromesh device. Synchromesh device होने के कारण इसमें जो गियर चेंजेस हैं वो हायर गियर्स को हम आसानी से एंगेज कर सकते हैं। Less vibration and less noisy, this is all advantages of synchromesh gearbox. Similar disadvantages, synchromesh is a finely machined element and hence is costly. <coughs> जो सिंक्रोनाइजर है ये हमारा मशीन्ड एलिमेंट होता है, जिसके कारण इसकी कीमत बढ़ जाती है और ये गियर बॉक्स कॉस्टली होता है। जिस भी व्हीकल्स में हम रेसिंग कार की बात करें या अपने कार्स वगैरह की बात करें, जहां पे ये गियर्स लगा होगा उसकी प्राइस थोड़ी सी ज्यादा होगी। More space is required means एक तो ये भी कंडीशन है कि यहाँ पे हमको ज्यादा स्पेस की रिक्वायर्ड होती है यदि हम इस गियर बॉक्स को उपयोग करते हैं। The service of gears and synchromesh device is difficult.
It is uneconomical for low speed gears. Come speed के गियर्स में ये उपयोगी नहीं होता है, अनइकोनॉमिकल होता है, मीन्स सस्ता नहीं पड़ता है क्योंकि कॉस्टली है। और इसकी जो सर्विस होती है ये सर्विसिंग भी थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है। साथ ही इसका उपयोग है, it is used in modern cars, sport utility vehicles. Modern car and sport utility vehicles में इसका दोस्तों उपयोग किया जाता है। तो this is applications, advantages and disadvantages. I hope आप वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को एक बार सभी लोग जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.